नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि दिल्ली नगर निगम में एक बदलाव होने जा रहा है। एक बिल इंट्रोड्यूस किया जाएगा Parliament के अंदर, जिसमें दिल्ली में कुछ चीज़ों को लेकर चेंजेस किए जा रहे हैं, या फिर कहें कि दिल्ली के अंदर जो Municipal Corporation है उसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है, उसको अब वापस एक ही बनाने के प्रयत्न किया जा रहा है। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोगों को बता दूं कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या बदलाव होने वाला है। देखिए, नगर निगम संशोधन विधेयक 2020 जो है वो बहुत जल्द जो है वो संसद में पेश किया जाएगा। ऑब्वियसली इसको लेकर विरोध स्टार्ट हो चुका है। कहा जा रहा है कि आप डेमोक्रेसी को या फिर कहीं डिसेंट्रलाइज के खिलाफ ये बिल होने वाला है। सारी बातें आप लोगों को बताऊंगा कि डिसेंट्रलाइज और डेमोक्रेसी के खिलाफ कैसे ये बिल, सब कुछ आपको यहाँ पर पता चलेगा। फिलहाल ये सब चीजें जो है वो द इंडियन एक्सप्रेस के अंदर छापी गई हैं, आप वहां से देख सकते हैं, वहीं से मैंने सारा डेटा उठाया है। चलिए, इस बिल का उद्देश्य क्या है? इस बिल का उद्देश्य ये है कि देखिए 2011 के अंदर 2011 के अंदर क्या किया गया था, तो दिल्ली है उसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया था, या फिर दिल्ली के जो Municipal Corporation है उसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया था, जैसे कि साउथ, नॉर्थ और ईस्ट। यहाँ पर अलग अलग जब डिवाइड किया गया था कब, 2011 में, तब के बाद कोई बदलाव नहीं हुआ था। तो 10 साल बाद दिल्ली दिल्ली में क्या किया जा रहा है, जो राजधानी दिल्ली है इसके अंदर एक तरीके से इन तीनों को वापस एक करने की बात की जा रही है। यानी अब कोई दक्षिण उत्तर पूर्व नहीं होगा, सिर्फ एक ही होगा एमसीडी यहाँ पर। क्लियर। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि बैकग्राउंड और नीड जान लेते हैं कि भी क्या जरूरत है, भाई बिल क्यों लेके आया जा रहा है। फिर आपको इसके विपक्ष के बारे में जो बातें बोली जा रही हैं वो भी आप लोगों को बताऊंगा। देखिए, बैकग्राउंड की अगर मैं बात करूं तो देखिए 2011 में सरकार ने सोचा कि दिल्ली के अंदर अगर सही से काम करना है, एफिशिएंसी बढ़ानी है, तो एक काम करते हैं ना, जो एमसीडी है, जो एमसीडी है उसको तीन हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं। जैसे कि आप, मैंने आपकी आपको मैप भी दिखाऊंगा, तो तीन हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं, जैसे हो गया नॉर्थ, साउथ और ईस्ट। और जब ये 2011 में ये बात बोली गई थी तो होम मिनिस्ट्री के द्वारा नवंबर 2011 में इस प्रस्ताव की मंजूरी दे दी गई। साथ ही फिर इसके बाद क्या हुआ, दिल्ली सरकार ने एक विशेष विधानसभा का सत्र बुलाया और दिसंबर 2011 में इस दिल्ली नगर निगम संशोधन विधेयक को पारित कर दिया था, जिसके अंदर क्या गया, त्रिविभाजन, यानी यहाँ पर तीन हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया था। और ये अंतिम सूचना जनवरी 2012 में जारी की कर दी गई थी। और इसमें क्या किया गया था, जैसे कि उत्तर दक्षिण को 104 वार्ड तथा पूर्वी दिल्ली के नगर निगम को 64 वार्ड जो है वो प्रदान किए गए थे। अभी मैं आपको मैप के थ्रू भी ये सारी चीजें दिखाने वाला हूं। अब यहाँ पर इस बिल को लाने की जरूरत क्या है, इसको और समझ लेते हैं। एक बार पहले तो सरकार का पक्ष जान लेते हैं कि सरकार क्या चाह रही है। तो सरकार ये कह रही है कि देखिए ये जो आपने तीन भागों में विभाजित किया था एमसीडी को, इसको लेकर काफी समस्याएं जो है वो आ रही हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल, भुगतान नहीं हो पा रहा है, सैलरी नहीं दी जा रही है कर्मचारियों को, जो सफाई कर्मचारी हैं, और इवन जो रिटायर हो चुके हैं उनको जो रिटायरमेंट बेनिफिट है वो नहीं दिए जा रहे हैं। साथ ही साथ ये जो तीन आपने डिवाइड कर दी हैं Municipal Corporation, अब यहाँ इनके लिए जो टैक्स कह सकते हैं कि जो प्रॉपर्टी टैक्स है उसके अंदर इक्वल इक्वल तरीके से या फिर बैलेंस तरीके से उसको डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया गया, जिसके चलते यहाँ पर प्रॉब्लम आ रही है। साथ ही साथ आपने जो विभाजन किया है एमसीडी का, वो ना तो आपने क्षेत्रीय सही ढंग से विभाजन कर पाए, यानी टेरिटोरियल तरीके से आपने सही ढंग से विभाजन नहीं किया। साथ ही साथ जो रिवेन्यू जो जनरेट होनी चाहिए थी उसको भी आपने सही ढंग से उसको विभाजन नहीं किया, जिसके चलते यहाँ पर काफी ज्यादा असमानता देखने को मिल रही है। और ये इतनी ज्यादा बढ़ रही है कि भाई जिसके चलते यहाँ पर ये सही ढंग से काम नहीं कर पा रहे हैं, अपने संसाधनों का सही ढंग से यूज नहीं कर पा रहे हैं। बहुत ज्यादा देखिए जैसे जैसे टाइम बीत रहा है, टाइम बीतने के कारण जितनी ये कठिनाइयां और बढ़ती जा रही हैं। जैसे मैंने कहा कर्मचारियों को सब अपने ये समय पे वेतन नहीं दे पा रहे हैं, और जो रिटायर हो चुके हैं, जो रिटायरमेंट की जो वहां पर उसको बेनिफिट मिलने चाहिए थे वो नहीं मिल पा रहे हैं, जिसके कारण क्या है कि बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। अभी आप देखेंगे ना तो ये ईस्ट दिल्ली होगी, ये नॉर्थ होगी यहाँ पर, और ये साउथ दिल्ली होगी। तो यहाँ पर Municipal Corporation का मैप है, ये एमसीडी कॉर्पोरेशन मैप हो गया आपके सामने। तो इस तरीके से डिवाइड किया हुआ है। अब इस तरीके से टेरिटोरियल तरीके से आप देखेंगे किसी को कम किसी को ज्यादा दिया गया है, तो ये भी सही ढंग से नहीं किया गया। जो रिवेन्यू की बात करें भैया रिवेन्यू कैसे जनरेट होगी, प्रॉपर्टी टैक्स कैसे मतलब लगाए जाएंगे, इसको भी सही ढंग से मतलब वहां पर समझाया नहीं गया। तो सरकार ने कहा कि भैया यहाँ पर सब कुछ जो है वो इनबैलेंस है, तो उसको बैलेंस करने की जरूरत है, और इसलिए यहाँ पर कोई नॉर्थ या साउथ या ईस्ट Municipal Corporation नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ एक ही Municipal Corporation होगी। ये बात बोल दी गई है सरकार के द्वारा। एक बार नगर निगम समझा देता हूं कि नगर निगम क्या होती है, इसको जान लो जरा। इसका अगर मैं परिचय दूं, देखिए 10 लाख लोग की आबादी हो जाती है तो उनको संभालने के लिए एक हमें लोकल गवर्नमेंट की आवश्यकता होती है। जैसे शहरों की बात करूं तो वहां पर नगर निगम हो जाती है, और अगर आपने गांवों के अंदर देखा होगा तो पंचायत आ जाती है, लोकल गवर्नमेंट, जो वहां पर लोगों की, जो गांव में रह रहे लोगों की आवश्यकताओं को बहुत में ध्यान में रखते हुए उनके अकॉर्डिंग वो काम करती है। सरकार के द्वारा उनको फंडिंग की जाती है और फिर वो वहां पर अपने गाँवों के अंदर क्या करती है, सफाई का काम करवाना हो या सड़क का निर्माण करवाना हो या नाले का नाले का बनवाना हो, तो ये काम जो है वो पंचायत के द्वारा करवाया जाता है। अब शहर की बात कर लो, शहर में एक तरीके से उस पंचायत को नगर पालिका, महानगर पालिका या नगर निगम, सिटी कॉरपोरेशन, इस नाम से पुकार दिया जाता है। और ये कब बनती है? जब भैया 10 लाख की एक पॉपुलेशन होती है उस आबादी को संभालने के लिए, ठीक है। और यहाँ पर राज्यों के द्वारा तो देखो जरा, स्टेट्स के द्वारा क्या कर सकता है कि नगर निगम की स्थापना कर दी जाती है राज्य विधानसभा के अधिनियमों के द्वारा। भैया विधानसभा में आएंगे, वो कहेंगे कि हमें एक पर्टिकुलर एरिया में यहाँ पर जनसंख्या बहुत ज्यादा हो चुकी है और यहाँ पर चीज़ों को सही ढंग से मैनेज करने के लिए एक लोकल गवर्नमेंट की आवश्यकता है, यानी नगर निगम की आवश्यकता है, तो वहां पर विधानसभा में वो आसानी से एक नगर निगम का निर्माण कर सकते हैं। केंद्र शासित प्रदेशों के अंदर ध्यान रखना, केंद्र शासित प्रदेशों के अंदर कैसे होगा, संसद के अधिनियमों के द्वारा क्या किया जाता है, इस काम को किया जाता है। नगर पालिका अपने कार्यों के लिए क्या करती है भैया, उसको पैसे चाहिए होते हैं, तो पैसे कहां से मिलेंगे, उसके लिए सबसे पैसे कमाने का जो सबसे बड़ा साधन है वो है संपत्ति कर, यानी प्रॉपर्टी टैक्स के द्वारा जो है वो यहाँ पर इनको पैसे मिलते हैं, जिसके थ्रू ये अपने काम को आगे चलाते हैं। साथ ही साथ क्या होता है कि इनको जो है वो सरकार भी जो है वो यहाँ पर पैसे देती है, फंड करती है, जिसके थ्रू ये क्या करते हैं, अपने काम को आगे चलाते हैं। भारत में पहला नगर निगम कब बनाया गया था, 1688 के अंदर मद्रास में स्थापित किया गया था। उसके बाद 1726 के अंदर बॉम्बे और कोलकाता में जो है वो नगर निगम बनाए गए थे। आपके one line one day examination के थ्रू आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हो जाती हैं यहाँ पर। आवश्यकता क्यों पड़ी इसकी, नगर निगम निर्माण की क्यों आवश्यकता पड़ी? देखिए, जैसे मैंने कहा कि भारत के अंदर जैसे शहरों में आबादी बढ़ रही है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, यानी शहरीकरण हो रहा है, वहां पर आप देखेंगे कि जो स्वास्थ्य की देखरेख होगी, शिक्षा हो गई, या रहने का स्थान हो गया, या ट्रांसपोर्टेशन जैसी होगी, ये बहुत मूलभूत आवश्यकताएं हैं वहां के नागरिकों के लिए। तो राज्य सरकार को लगा कि इन सब इन सबको संभालने के लिए एक लोकल बॉडी की आवश्यकता पड़ जाती है वहां पर। तो यहाँ पर एक कह सकते हैं कि नगर निगम की उत्पत्ति होती है, और वहां पर नगर निगम की उत्पत्ति होती है तो जो राज्य सरकार है उनको पैसा प्रोवाइड करवाती है कि आप यहाँ पर नगर निगम के जो एम एमसी आपने सुने होंगे, पार्षद जिनको कहते हैं, फिर वो वहां पर उस एरिया की साफ सफाई का देखरेख करते हैं, यहाँ पर शिक्षा की देखरेख करते हैं, वहां पर ट्रांसपोर्टेशन का वो देखरेख कर रहे होते हैं। तो ये सारा काम वो संभालते हैं अपने लोकल लेवल के ऊपर। और क्या संविधान के अंदर कोई प्रोविजन दिया गया है? नहीं। देखिए, संविधान के अंदर जब बात करें कि इसके अंदर कोई प्रोविजन नहीं दिया गया था स्टार्टिंग के अंदर, सिर्फ अगर मैं बात करूं राज्य के नीति निदेशक तत्व के अंदर ही, सिद्धांतों के अंदर ही सिर्फ एक आर्टिकल 40 का उल्लेख था, उसके अलावा और कुछ नहीं था। फिर क्या होता है, एक थर्टी सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट है और एक सेवेंटी फोर अमेंडमेंट है। सेवेंटी थर्ड के अंदर पंचायत बनाई गई थी, सेवेंटी फोर के अंदर जो है वो नगर निगम बनाई गई थी। कहा गया कि देखो सेवेंटी फोर अमेंडमेंट एक्ट होता है जिसके अंदर क्या होता है, 1992 में होता है। तो ये क्या किया जाता है कि संविधान में एक नया भाग जोड़ा जाता है नाइन ए, नाइन ए को जो है वो इसके अंदर संविधान के अंदर उसको इंसर्ट किया जाता है। इसमें क्या होता है, नगर पालिकाओं और नगर पालिकाओं के प्रशासन से संबंधित यहाँ पर दिया हुआ होता है कि कैसे नगर पालिका बनाई जाएगी, उसके अंदर इलेक्शन कैसे होंगे, उनके काम क्या होंगे, सारी बातें वहां पर बता दी जाती हैं। और इसके अंदर क्या किया जाता है सेवेंटी फोर अमेंडमेंट एक्ट में, इसमें क्या होता है कि आर्टिकल 243 पी, ध्यान रखना, आर्टिकल 243 पी से लेकर आर्टिकल 243 जेड जी शामिल है।
और इसने संविधान की एक नई बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था। ग्यारहवीं और बारहवीं, ग्यारहवीं जो है वो पंचायत के लिए थी, बारहवीं जो है वो नगर निगम के लिए थी। तो बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया जिसके अंदर क्या है, यानी ट्वेल्थ शेड्यूल के अंदर, जिसमें अट्ठारह आइटम्स दिए गए जिसके ऊपर जो है वो नगर निगम काम करेगी। उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अब इसकी संरचना के बारे में बात कर लेते हैं कि ये बनी हुई कैसे होती है। अभी देखिए कि ये एक शहर है, इस शहर में बहुत ज़्यादा आबादी है, तो इस एरिया में एक तरीके से ज्योग्राफिकल, मतलब ये कह सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल, ज्योग्राफिकल कॉन्स्टिट्यूंसी बना दी जाती है कि भैया इस एरिया के एक बार यहाँ पर एक वोट दे दिया, यहाँ पर एक तरीके से कह सकते हैं कि एक वार्ड यहाँ पर बना दिया, या फिर कह सकते हैं कि एक वार्ड यहाँ पर बना दिया और या एक वार्ड यहाँ बना दिया। तो अलग-अलग जनसंख्या के हिसाब से वार्ड बना दिए जाते हैं। और इन वार्ड्स में क्या होता है कि जो एक वार्ड इस इस वार्ड से जो है वो एक प्रतिनिधि चुना जाएगा, इस वार्ड से एक प्रतिनिधि चुना जाएगा, इस वार्ड से एक प्रतिनिधि चुना जाएगा, यानी हर वार्ड से जो है एक एक प्रतिनिधि को चुना जाता है। और इनका कार्यकाल क्या होता है, पांच साल का होता है। चुनाव कैसे होता है, जैसे हम एमपी मेंबर ऑफ Parliament या फिर MLA member of legislative assembly यानी विधानसभा के जो विधायक होते हैं उनको जैसे चुनते हैं, सेम इन्हीं को चुना जाता है। इनके पास पावर होती है लेकिन हाई लेवल की पावर नहीं होती, जैसे एमएलए या एमपी की होती है ना, उनके तरीके से इनके पास पावर नहीं होती। स्थानीय यानी लोकल बॉडी की पावर होती है इनके पास, ठीक है। जैसे मैंने कहा ना कि बारहवें बारहवें स्केड्यूल के अंदर जो अट्ठारह आइटम दिए गए हैं जिनके ऊपर ये काम करेंगे, एमसी कहते हैं म्यूनिसिपल कॉर्पोरेटर, इनका मतलब यहाँ पर की पार्षद कहा जाता है। तो ये पार्षद जो है वो इन अठारह आइटम के ऊपर काम किया जाएगा। पैसा कहाँ से आता है, जैसे मैंने आपको बताया कि पैसा जो है वो प्रॉपर्टी टैक्स से, इनकी सबसे ज्यादा इनकम प्रॉपर्टी टैक्स से ही होती है। फिर राज्य सरकार जो है वो इनको पैसा प्रोवाइड करती है और जिनका ये इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। और सेम इसके अंदर भी क्या होता है कि जो अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, जो वंचित वर्ग है, महिलाएं हैं, इनके लिए इन यहाँ पर सीटें जो है वो रिजर्व की जाती हैं। सेम जैसे पंचायत के अंदर सीटें रिजर्व हैं, मेंबर ऑफ Parliament के अंदर भी सीटें रिजर्व करने की बात की गई है, लेकिन ये आज तक करेंगे नहीं क्योंकि वही बात आती है ना, वोट बैंक की बात आ जाती है यहाँ पर, खैर बोलते बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर सीटें रिजर्व की जाती हैं। ओके, ये सारी बातें मैंने आप लोगों को यहाँ पर समझा दी हैं। फिर से बता देता हूँ कि देखो पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, लिखने की जरूरत नहीं है, सारी बातें आपको वहां मिल जाएंगी। अब मेन मुद्दे पे आते हैं। मेन मुद्दा क्या है सर? आपने इतना बता दिया नगर निगम कैसे बनती है, हमने समझ लिया। जो गवर्नमेंट है वो बिल लेके आ रही है, उस बिल के अंदर बोला जाएगा ये जो तीन Municipal Corporation है उसको एक बनाने की बात की जा रही है, सर ये भी समझ लिया। मेन मोटिव बताओ सर। देखो इसके अंदर काम क्या किया जा रहा है समझो जरा। इसके अंदर जो काम किया जाएगा जो इस बिल के अंदर, उसमें यह है कि देखिए दो हजार दो सौ पचास दो सौ पचास सीटें रिजर्व की जा रही हैं, मतलब इससे ज्यादा जो है एमसी यानी कि पार्षद नहीं चुने जाएंगे, ये बात बोल दी गई। अभी कितने चुने जाते हैं भैया? 272 काउंसिलर चुने जाते हैं आज की डेट के अंदर इन तीन कॉरपोरेशन के अंदर। तो भारत एक तरीके से देखा जाए तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है, दो सौ बहत्तर को घटाकर 250 पे लेके आ रही है। अब समझना जरा, दो सौ बहत्तर को घटाकर 250 लेके आ रही है, कितनी सीटें कम कर रही है, 22 सीटें कम कर रही है। और इन 22 सीटों को कम करने का मतलब है फिर से डीलिमिटेशन होगा। भाई एक तरीके से आप यहाँ पर कुछ सीटें थी, यहाँ पर ये थी, कुछ सीटें घटा रहे हो, माने कि ये सीट घटा रहे हो, तो इसके ऊपर ये एक और सीट थी, इसका डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर इन दोनों में किया जाएगा। तो इन दोनों में जब डिस्ट्रीब्यूशन किया जाएगा तो कुछ ना कुछ तो टाइम लगेगा ना। तो यहाँ बोला जा रहा है कि देखिए भैया जो टाइम है वो एक तरीके से तीन महीने से लेकर छह महीने तक टाइम लगेगा। यहाँ पर अप्रैल के अंदर, यहाँ पर दिल्ली के अंदर अप्रैल में चुनाव होने थे एमसीडी के। तो इससे ये बात नहीं पता चल रही कि सरकार जो वो डिले कर गई है चुनावों को कि भैया बाद में करना चुनाव, पहले तो हम एक काम करते हैं, एक बिल लेके आ जाते हैं, ये जो दो सौ बहत्तर वाला आंकड़ा है इसको दो सौ पचास कर देते हैं और ये तीन Municipal Corporation बना रखी है उसको एक कर देते हैं। तो अभी यहाँ पर अपोजिशन ऑब्वियसली वो कह रही है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है यानी जो BJP है वो जानबूझकर चुनाव को डिले करवा रही है। और यहाँ पर बोला गया है ये जो एक जो बिल है इसके थ्रू क्या किया जाएगा, जब तक चुनाव मतलब कि एक चुनाव होकर नए काउंसलर नहीं आ जाते तब तक इस काम को कौन संभालेगा, सेंटर के द्वारा एक स्पेशल ऑफिसर नियुक्त किया जाएगा। यानी पूरा फंडा क्या है कि भैया पावर चली जाएगी किसके हाथ में, सेंटर के हाथ में। कब तक चली जाएगी, जब तक भाई ये इलेक्शन नहीं हो जाते। इलेक्शन कब होंगे, अरे जब ये डिलिमिटेशन हो जाएगा, दो सौ बहत्तर को यहाँ पर दो सौ पचास कर दिया जाएगा, तीनों को मर्ज कर दिया जाएगा, टाइम तो लगेगा ना उसके अंदर। तब तक कौन संभालेगा, तब तक एक स्पेशल ऑफिसर संभालेगा इन सारे कामों को, एमसीडी के काम को। और वो स्पेशल ऑफिसर नियुक्त कौन कर, किसके द्वारा नियुक्त किया जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नियुक्त किया जाएगा। और इससे क्या पता चलता है भैया पावर किसके पास चली गई, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास चली गई। समझ में आया। साथ ही साथ ये बोला जा रहा है कि इस प्रोविजन या इस बिल के अंदर ये है कि जो गवर्नमेंट शब्द लिखा हुआ है, गवर्नमेंट शब्द लिखा हुआ है उसको बदलकर सेंट्रल गवर्नमेंट किया जा रहा है ग्यारह जगह पर, ग्यारह जगह पर सेंट्रल गवर्नमेंट किया जाएगा। इससे क्या बात पता चली, इससे ये बात पता चली कि भैया दिल्ली सरकार को एक तरीके से बाहर कर दिया जाएगा कंप्लीटली डिसीजन मेकिंग के अंदर। भैया वो कोई काम नहीं कर पाएंगे यूनिफाइड कॉर्पोरेशन के अंदर, सारा काम सेंट्रल के द्वारा किया जाएगा यहाँ। तो ये एक तरीके से तभी तो बोला जा रहा है कि डिसेंट्रलाइज के खिलाफ है। अभी आप लोगों को वो चीजें समझाऊंगा और बहुत सारी चीजें जो है वो Delhi Government जो है वो इसके अंदर लूज करने वाली है, क्योंकि ऑब्वियसली उनकी पावर कम की जा रही है यहाँ पर। साथ ही साथ इसका जब विरोध किया जाने लगा, देखो हमें कोई पॉलिटिकल बयान के ऊपर नहीं जाना, खास मुझे आप लोगों को ये चीज़ समझानी है। तो यहाँ पर बोला गया है, जो कांग्रेस के पार्टी कलीग हैं उनके द्वारा बोला गया, मनीष तिवारी के द्वारा कहा गया Parliament के अंदर कि देखिए गवर्नमेंट के पास इतनी पावर ही नहीं है, कहाँ से आप एक ये बिल लेके आ जाओगे, क्यों पावर नहीं है। कहा गया कि देखिए पार्ट नाइन, जैसे मैंने कहा ना पार्ट नाइन, ध्यान रखना क्या बोला मैंने आप लोगों को, forty seventy four amendment act हुआ, सेवेंटी फोर Amendment Act में क्या किया गया, ऐड किया गया ट्वेल्थ शेड्यूल, तो वहां पर पार्ट नाइन के ए में जो इंट्रोड्यूस किया गया था किसको, Municipal Corporation को। तो बोला गया है कि देखिए part nine A was inserted in constitution of India with effect from first June 1993। कब ये इफेक्ट में इफेक्ट में आ गया था? उन्नीस सौ तिरानवे के अंदर ये इफेक्ट में आ गया था। अब यहां पर क्या बोला गया है कि पावर, ये जो पावर की बात है ना कि power to constitute municipal municipalities lie with the state government in the term of article 243 P and 243 R of the Constitution of India. Secondly, as per Article 246 read with the 7th schedule entry 5 of the state list, power power to constitute municipal corporation in is with the, uh, with the states. भैया इनका कहने का मतलब है यहाँ पर कहीं पर भी सेंट्रल गवर्नमेंट या यूनियन गवर्नमेंट की बात नहीं हो रही है। अगर Municipal Corporation की बात आती है तो उनके ऊपर पावर किसकी चलेगी? चलेगी सिर्फ और सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट की या फिर यूनियन उसकी क्या कहते हैं यूटी की, यानी यूनियन टेरिटरी की। तो ये बात उनके द्वारा बोली गई। तो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक जवाब दिया कि देखिए भैया बात बड़ी सिंपल सी है, आर्टिकल 239 का के के ये ध्यान रखना, इसमें यह बात बोली गई अगर यूनियन टेरिटरी के लेजिस्लेटिव असेंबली यानी दिल्ली विधानसभा के द्वारा Municipal Corporation से लेकर कोई बिल बनाया जाता है उसको अमेंडमेंट करने की पावर किसके पास है? Parliament के पास है। देखिए कितना बड़ा, मुझे ये पॉलिटी इसीलिए काफी ज्यादा पसंद है, ये जो मतलब टेक्निकलिटी निकाल के लेके आते हैं ना, ये कहते हैं कि भाई आप कर ही नहीं सकते क्योंकि वहां पर पावर दी गई है 243 और 243 आर आप देखिए उसके अंदर बात बोली गई है, 246 के अंदर आर्टिकल के अंदर ये बात बोली गई है। लेकिन फिर सरकार का क्या तर्क आता है, देखिए भैया 239 के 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 अंदर क्या बात बोली गई है, अगर दिल्ली की सरकार, दिल्ली सरकार यानी दिल्ली विधानसभा के द्वारा कोई बिल पास किया जाता है Municipal Corporation से रिलेटेड, तो भैया उसको अमेंडमेंट करने की पावर है Parliament के पास। तो ये बात बोल दी गई है। तो मुझे काफी ज्यादा पसंद आया। उम्मीद करता हूं कि ये सारा टॉपिक आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और समझ में आ गया होगा ये मुझे कैसे समझाएंगे तो भैया लाइक का बटन है ना, उसे लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो। भैया लाल कलर का आपको बटन दिख रहा होगा, उसका रंग रंग उठा दो अपने, ठीक है। और पीडीएफ के लिए मैंने आप लोगों को ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दे दी है कि पीडीएफ कहाँ मिलेगी। डिस्क्रिप्शन का एक लिंक, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक लिंक दिया मिल जाएगा टेलीग्राम का, तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर सीधे ही आप टेलीग्राम पे Self Study टाइप कर लीजिए, आपको इस तरीके का आइकन नजर आ जाएगा, आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि सारी चीजें आपको अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। Thank you for watching this video.